सिल्वीकल्चर जो अपना सब्जेक्ट था वो तो खत्म हो चुका है। अब अपना अगला सब्जेक्ट स्टार्ट होता है, वो है Mangroves एंड cold desert. इसमें जो अपना चैप्टर का, इस सब्जेक्ट का जो बेसिक थीम रहेगी वो Mangroves के ही आसपास घूमेगी। cold desert एक छोटा सा हिस्सा बनाएगा जिसे लेटर पार्ट में डिस्कस कर लेंगे। तो पहले समझते हैं कि आखिर ये Mangroves है क्या, या Mangroves किस टाइप की वेजिटेशन है। और इसका सबसे जो इम्पोर्टेंट पार्ट ये है कि यहाँ की जो हार्श कंडीशन है, जो कठिन टाइप की जो सॉइल और जो इन्वायरमेंटल कंडीशन है, उसमें ये प्लांट ने अपने आप कैसे अडाप्ट कर लिया और कितना अडाप्ट कर लिया। तो इसके अडाप्टेशन से ही क्वेश्चन निकालते हैं पूरे के पूरे। और अगर इम्पोर्टेंस की बात की जाए तो आप ऐसा समझ लो कि Mangrove से लगभग हर एग्जाम में एक या दो क्वेश्चन निकलते ही हैं। आपके रीडिंग भी करोगे तो 20 मिनट से ज़्यादा का ये सब्जेक्ट नहीं है। तो पहले हम देख लेते हैं इसकी वेजिटेशन। तो अगर आप इंडिया का मैप देखेंगे, जो जितने भी अपने कोस्टल एरिया है, तो हर लगभग पूरे पूरे कोस्टल एरिया में ये Mangroves वेजिटेशन फैली हुई है। और खासकर यहाँ पर जो सुंदरबन डेल्टा है वो तो पूरा पूरा Mangroves ही है। अगर ग्लोबल लेवल पे देख लिया जाए, अगर वर्ल्ड मैप देखा जाए, तो आप देखोगे कि जो ट्रॉपिकल है, जैसे कि इक्वेटर है, तो इधर 24 डिग्री नॉर्थ और इधर लगभग 38 डिग्री साउथ, तो इसी बेल्ट रीजन में ही Mangroves हैं, उसके ऊपर और नीचे नहीं है। ऐसा क्यों है? क्योंकि यहाँ की जो कंडीशन है उसमें अपने आप को सरवाइव करने के लिए कोई भी प्लांट हो उसे सरवाइव करने के लिए बहुत ज़्यादा एनर्जी की रिक्वायर होती है, क्योंकि यहाँ पर उसकी जो मैकेनिज्म है जिससे ये अपने आप को बचा पाता है, उन मैकेनिज्म में बहुत ज़्यादा एनर्जी कंज्यूम होती है। तो इन्हें बहुत ज़्यादा एनर्जी चाहिए और एनर्जी कहाँ से मिलेगी? फोटोसिंथेसिस से। और फोटोसिंथेसिस कहाँ होगा? जहाँ लाइट ज़्यादा होगी। और लाइट कहाँ ज़्यादा होती है? ट्रॉपिकल में। यही वजह है कि Mangroves वेजिटेशन जो सब ट्रॉपिकल और टेम्परेट रीजन है, अगर आप टेम्परेट में चले जाए तो Mangroves नहीं मिलेंगे। क्यों? क्योंकि लाइट कम मिलती है प्लांट को, जो बोलते हैं ना आमदनी अठन्नी खर्चा रुपया, काम नहीं चल पाता है। दूसरा, अब अगर यहाँ की बात की जाए तो ये कौन से रीजन में उगती है? इसे बोलते हैं इंटरटाइडल जोन। इंटरटाइडल जोन कौन सा होता है? आप में से उम्मीद है बहुत सारे लोगों को नहीं मालूम होगा। तो जैसे ये आपका कोस्टल एरिया है, ये कोस्टल एरिया में जब आपने देखा होगा समुद्र में जो ज्वार भाटा बोलते हैं, जब वो भाटा चला जाता है, यानी कि जब भाटा की कंडीशन आती है, यानी कि जब वाटर लेवल उतर जाता है, तब समुद्र का लेवल रहता है ये वाला। और जब ज्वार आता है, मतलब पानी आता है, टाइड आता है, तब वाटर का जो लेवल है समुद्र का वो ये होता है। तो ये जो वाला पानी का जो लेवल है, मतलब ये सरफेस जो होती है, ये वो कोस्टल एरिया का वो सरफेस वाला एरिया है जिसमें पानी आता जाता रहता है। तो ये जो Mangroves है वो यूजुअली इसी इंटरटाइडल जोन में काफ़ी अच्छे ग्रोथ करते हैं। इसका मतलब ये नहीं कि Mangroves यहाँ पर ग्रो नहीं करते या Mangroves इधर नहीं करते हैं, करते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा जो वेजिटेशन जो जोन है वो इसी जोन में मिलेंगे, इंटरटाइडल जोन में।
अब Mangroves वेजिटेशन जहाँ उग रही है उसके साथ कुछ कुछ समस्याएँ हैं। समस्याएँ कहाँ हैं, मतलब ये किस टाइप के हैबिटेट में ग्रो कर रहा है, आपको इस हैबिटेट की ग्रोथ की सिचुएशन को समझना पड़ेगा, क्योंकि उसी सिचुएशन से रिलेटेड इसके एडेप्टेशन और जिन पे क्वेश्चन आते हैं। तो पहला इशू है यहाँ पर पानी भरा है, पानी भरा है तो जो सॉइल है उसमें दर तरीके से पानी है, दर तरीके से पानी है मतलब सॉइल में एयर नहीं है। तो जहाँ पर भी इस टाइप की सिचुएशन है वो कैसी है, एनारोबिक। अब एनारोबिक ये पानी भरने वाली कंडीशन तो किसी नदी नाले के किनारे भी मिल जाएगी, लेकिन यहाँ के Mangroves है वो कौन सा पानी है, वो पानी है समुद्र का, मतलब खारा पानी है। तो यहाँ का जो वाटर है वो सैलाइन है, हाई सैलिनिटी है। एक इशू है हाई सैलिनिटी, दूसरा हो गई एनारोबिक कंडीशन। अब तीसरी बात, यहाँ की जो मिट्टी है उसकी भी बात कर लेते हैं। यहाँ की जो सॉइल है वो भी ऐसी नहीं है कि जैसे अपने नदियों के किनारे की है, वो भले ही एनारोबिक हो लेकिन सॉइल है वो तो ठोस होती है। लेकिन यहाँ की जो मिट्टी है वो एक्चुअल में आई कहाँ से, नदियों के द्वारा बहा करके जो एलुवियल है, जलोढ़ मिट्टी बोलते हैं हिंदी में, तो वो जो जलोढ़ मिट्टी है, एलुवियल सॉइल है, उसे ले आ करके यहाँ जमा रख दिया गया है। तो ये सॉइल है वो बहुत ही लूज है, लूज और ऊपर से सैचुरेटेड। तो ये एक तीसरी बड़ी समस्या है। तो ये जो तीन बड़ी समस्याएँ हैं, इससे ड्राइव कुछ और सेकेंडरी टर्सरी जो सिचुएशन निकली है, जैसे कि यहाँ की जो हाई सैलिनिटी है तो वो कुछ टाइप के जो मिनरल्स हैं उनको अनअवेलेबल फॉर्म में कन्वर्ट कर देगी। सॉइल की जो एनारोबिक कंडीशन है, यानी कि वहाँ पर जो ऑक्सीजन के साथ साथ बहुत सारी गैस नहीं रहेंगी, तो प्लांट को उन टाइप की जो कंडीशन, जो स्ट्रेस कंडीशन है, उससे अपने आप को सर्वाइव करने के लिए बहुत सारे टाइप के अडेप्टेशन करने पड़ेंगे। अब अडेप्टेशन का बाद बाद में आता है, पहले हम ये देख लेते हैं कि ये देश में कहाँ-कहाँ पर ये वेजिटेशन है और किस स्टेट में सबसे ज़्यादा है। तो पहला तो आपके पास जो क्वेश्चन आता है वो ये है कि इंडिया में Mangroves वेजिटेशन कितनी है। तो टोटल याद रखना 4975 किलोमीटर स्क्वायर, इस डाटा को याद रख लेना है, four four nine seven five kilometre square. अगर नहीं याद रखना तो या याद नहीं रह पा रहा है तो आप इसे सिंपल करो, कितना, 5000 किलोमीटर स्क्वायर, बस 25 ही तो कम है, 5000 याद रख लो कि बस 5000 से थोड़ा सा डिजिट है, यानी कि 5000 किलोमीटर में अगर 25 किलोमीटर घटा घटा दो तो अपना आंसर आ गया। जो टोटल अगर वेजिटेशन मतलब अगर कंट्री की ज्योग्राफिकल एरिया देख ली जाए तो कंट्री की ज्योग्राफिकल एरिया के हिसाब से ये 0.15% ही बनाती है। इस पे क्वेश्चन नहीं आए, आपको ये याद रख लो, इस पे क्वेश्चन आए हैं और ये काम चला जाता है यहाँ से। दूसरा क्वेश्चन आता है डिस्ट्रीब्यूशन की अगर बात की जाए तो वो आता है स्टेट वाइज कि किस स्टेट में सबसे हाईएस्ट है और किस स्टेट में सबसे लोएस्ट है।
अभी तक लोएस्ट तो कहीं पूछा नहीं गया, इसलिए उसे याद रखने का कोई पछड़े में पड़ना नहीं है। पहला बात आती है हाईएस्ट कहाँ है, तो हाईएस्ट कहाँ है आपको वैसे भी पता है कि सुंदरबन है सबसे ज़्यादा है। एक तो अगर आप कभी भी इसके स्टेट की देखोगे तो पहले नंबर पे आता है अपना कौन सा, वेस्ट बंगाल, और दूसरे नंबर पे आता है गुजरात। गुजरात क्यों? क्योंकि इनने मतलब plantation वर्क बहुत किया है, आर्टिफिशियली दर Mangroves ग्रो किया है, तो सेकंड नंबर पे आता है गुजरात। तो अपने इंडिया में सबसे जो ज़्यादा Mangroves के पैचेज हैं वो आएंगे वेस्ट बंगाल में। कितना है नहीं याद रखना, कितने परसेंटेज है नहीं याद रखना, बस इतना याद रखो कि सबसे ज़्यादा वेस्ट बंगाल में, क्योंकि पूरा पूरा सुंदरबन है। दूसरे नंबर पे है गुजरात, इस बात को याद रखना है कि दूसरे नंबर पे गुजरात है, ये याद नहीं रखना है। कंफ्यूजन हो जाता है कि गुजरात में ज़्यादा है या अंडमान निकोबार में, तो आपको याद रखना है कि अंडमान निकोबार सेकंड पे नहीं है, थर्ड पे है, इसके बाद आता है अंडमान निकोबार। तो आपको एक तो स्टेट में याद रखना है कि सबसे ज़्यादा वेस्ट बंगाल, फिर गुजरात, फिर अंडमान निकोबार। दूसरा इंडिया में कितना है वो है 5000 किलोमीटर स्क्वायर। अगर एक बार याद ये हो गया तो अब अपन जो इशू थे उसके जो हैबिटेट वाले जो इशू थे उनको अपन डिस्कस कर सकते हैं। एक तो सैलिनिटी का इशू है, दूसरा यहाँ पर हर छः मतलब हर बारह घंटे पे टाइड आना है, न्यूट्रिएंट पहले से खत्म है, पूरी न्यूट्रिएंट की है, एनारोबिक कंडीशन है, जो वेजिटेशन उसके रिप्रोडक्शन के साथ इशू है, और ये जैसे तैसे ग्रोथ कर जाए तो सुनामी और साइक्लोन जैसे आते जाते रहते हैं, तो ये भी एक इनकी समस्या है। तो वहाँ पर फिर वेजिटेशन भी उसी के हिसाब से ग्रो करेगी और वो अपने आप को अडॉप्ट करेगी। तो क्या है और वाइल्ड लाइफ कैसी है उसकी, तो ये तीन पार्ट अपने बचते हैं वहाँ की हैबिटेट यानी कि वहाँ की जो Mangroves फॉरेस्ट है उनके कैरेक्टरिस्टिक को समझने का। यानी कि Mangroves फॉरेस्ट के अगर हम स्टेक होल्डर का है तो देख सकते हैं कि एक टाइप तो फॉरेस्ट है, मतलब एक, एक तो फॉरेस्ट यानी कि वेजिटेशन है, दूसरा उस वेजिटेशन में पाए जाने वाले वाइल्ड एनिमल है, और तीसरा है वो हैबिटेट। तो हैबिटेट को एक बार आपने समझ लिया कि क्या कंडीशन है, तो प्लांट ने अपने आप को उस हैबिटेट के अकॉर्डिंग अडॉप्ट किया होगा। तो यहाँ पर जो हैबिटेट की जो इश्यूज थे उनके हिसाब से प्लांट ने अपने आप को कैसे अडॉप्ट किया, इन चीज़ों को मैकेनिज्म को पढ़ना है, क्योंकि इस मैकेनिज्म से क्वेश्चन कंफर्म है एक या दो। इवन एमपीपीएससी का जो ACF का था उसमें उनने सात या आठ क्वेश्चन आए थे अकेले इस Mangroves वाले पार्ट से। तो पहला इशू है सैलिनिटी का, जैसे कि अपन हार्डनेस और टॉलरेंस में पढ़ चुके थे इसी बात को कि सैलिनिटी से प्लांट को अपने आप को अडॉप्ट करने का तीन मेथड है। एक पहला है उस साल्ट मिनरल्स को अपने यहाँ घुसने मत दो, अगर वो घुस गया है तो वापस पकड़ के पत्तियों से जो ग्लैंड्स हैं उनके थ्रू बाहर निकाल दो, मतलब या तो एक्सक्लूज करो, एक्सक्लूज मतलब जैसे ही वो अंदर आया उसको एंट्री मत दो। दूसरा जो एब्जॉर्ब हो गया उसको साल्ट ग्लैंड के थ्रू एक्सक्लूड कर दो। तो जो लीव्स है वो Mangroves की है जिसमें ये साल्ट ग्लैंड्स हैं।
साल्ट ग्लैंड्स है। और थर्ड मुद्दा आता है साल्ट का एक्यूमुलेशन, मतलब इसे एक टर्म यूज करते हैं सिस्टोलिथ और रेफाइट्स। जो बॉटनी वाले हैं वो काफ़ी अच्छी तरीके से जानते हैं। क्या होता है कि इस टाइप के जो मिनरल्स हैं, मतलब साल्ट के जो मिनरल्स हैं, उन्हें ये कोई जैसे सेल है जो बूढ़ी होने वाली है, उस सेल के अंदर ऐसे स्टोर करके रख देते हैं। तो उसमें ये निडल जैसी शेप की इकट्ठी हो जाती है, निडल निडल सी बन के इकट्ठी हो जाती है। तो इस टाइप की जो सेल्स होते हैं उनको कुछ प्लांट में सिस्टोलिथ बोलते हैं और कुछ उसी टाइप की जो मॉडिफिकेशन होते हैं उन्हें रेफाइट्स बोलते हैं। अलग अलग फॉर्म है दोनों, लेकिन बस अपने को इतना याद रखो सिस्टोलिथ और रेफाइट्स क्या है, इस टाइप के जो साल्ट एक्यूमुलेशन से बनते हैं। तो साल्ट हाई सैलिनिटी से प्लांट ने लड़ने के लिए क्या किया, एक तो साल्ट को एब्जॉर्ब नहीं होने दिया, दूसरा क्या किया, साल्ट ग्लैंड्स मतलब जो हो गए थे गलती से उन्हें निकाल के फेंक दिया, या फिर जिन्हें नहीं भी निकाल निकाल फेंक पा रहे हैं उनको एक अलग सी कमरे में सेल में जा करके डिपॉजिट करके रख दिया। तो जब वो पार्ट अलग होगा, पत्ती है जो भी रूट है वो जब पार्ट टूट के अलग हो जाएगा तो उसके साथ ये निकल जाएंगे। तो पहला अपनी समस्या साल्ट वाले की समझ ली कि प्लांट ने कैसे डील की। अब दूसरी समस्या है वहाँ की वाटर लॉगिंग की। अब वाटर लॉगिंग है मतलब क्या नहीं है, पानी में जो अपनी सॉइल है उसमें नहीं है एयर। जब एयर नहीं है और दूसरी इशू क्या है, यहाँ की सॉइल है वो काफ़ी लूज है। तो प्लांट को क्या करना पड़ता है, प्लांट बनाएगा यहाँ पर न्यूमेटोफोर, क्योंकि देखो जड़ों को भी ऑक्सीजन चाहिए और वो कहाँ से आएगा, वैसे तो मिट्टी के में जो ऑक्सीजन होती है उसे ले लेती है, जब मिट्टी में ऑक्सीजन नहीं है तो प्लांट क्या करेंगे, तो ये जो प्लांट्स हैं ये क्या बनाएंगे, इनकी जो जड़ें हैं जो कि यहाँ पर आप देख पा रहे हो, ये जो रूट्स हैं, जैसे कि इसकी जो सुपरफिशियल रूट्स है जो सरफेस के किनारे चलती थी, उन रूट से इस टाइप के पॉइंट निकल आते हैं। ये जो पॉइंट्स हैं इनको बोलते हैं न्यूमेटोफोर्स। ये टर्म याद रखना, इन्हें बोलते हैं न्यूमेटोफोर्स या ब्रीथिंग रूट्स। क्वेश्चन दर आ चुके हैं इससे। ये न्यूमेटोफोर या ब्रीथिंग रूट्स है क्या? ये जो रूट्स होते हैं इनमें होते हैं छोटे-छोटे पोर, ब्रीथिंग पोर, और इन पोर के थ्रू जो हवा है वो पोर के थ्रू अंदर चली जाती है और इस टाइप से रूट्स को जो हवा है वो मिल जाती है। या बोल दो ओपनिंग को क्या बोलते हैं, लेंटिसेल्स। बॉटनी में कोई भी ओपनिंग होती है प्लांट में उसे लेंटिसेल्स बोल देते हैं। तो इस टाइप से रूट को ऑक्सीजन मिल पा रही है। तो न्यूमेटोफोर एक टाइप से अडेप्टेशन है इस टाइप के वाटर लॉगिंग कंडीशन में अपने आप को सरवाइव करने की। अब इसके साथ और क्या होगी, क्योंकि लूज सॉइल भी तो बहुत लूज है, अगर प्लांट अपने आप को बड़ा टैप रूट बना भी ले तो कितना सक पाएगा, और ऊपर से साइक्लोन जैसी सुनामी जैसी चीज आ जाती तो ये बच नहीं पाएगा। तो इसमें जो रूट्स होती है वो एक रूट नहीं होती है। यहाँ पर एक रूट जो है, जैसे कि ये रूट है, ये रूट आगे गई, आगे जाके ये बट जाएगी, फिर ये आगे गई, फिर आगे जाके ये बट जाएगी दो में, फिर ये आगे गई, ये बट जाएगी, ये भी बट जाएगी, ये भी बट जाएगी। तो इस टाइप से यहाँ रूट एक या दो रूट ना हो गए, रूटों का एक गुच्छा होता है, इसको बोलते हैं स्टिल्ट रूट्स। क्या बोलेंगे? स्टिल्ट रूट्स। ये भी पूछा जा चुका है। न्यूमेटोफोर तो दर पूछा जाता है। तीसरा है नी रूट, घुटने जैसी रूट। अगर कुछ कुछ प्लांट है जैसे कि ब्रुगुआरा है, ये सोने रिसिया को ही अपन पादप सुंदरी बोलते हैं, जिसी के नाम पे, जिसके नाम पे अपना सुंदरबन का नाम है। तो ये तो डोमिनेंट है, लेकिन अब हर प्लांट तो नहीं बना पाएगा। तो उन्हीं में एक आता है ब्रुगुआरा। ये क्या करता है कि इसकी रूट जो है वो जंप कर करके जाती है, कभी जमीन के ऊपर निकल के फिर अंदर घुस जाती है, ऊपर जाती है अंदर जाती है। तो इस टाइप की जो रूट्स होती है उन्हें बोलते हैं नी रूट, घुटने की रूट। न्यूमेटोफोर एविसीनिया में भी बनती है। ये जो है हेरिटियरा, हेरिटियरा जो वगैरह है ये क्या करता है, बट्रेसेस वगैरह बनाता है। इन चीज़ों पर ध्यान नहीं देना, अपन को किस पे ध्यान देना है। एक है stilt root, pneumatophore, knee root और बट्रेस रूट। अब यहाँ पर कौन सी स्पीसीज बनाती है ये अगर आपको याद रह जाए तो बढ़िया, अगर याद नहीं रहता है तो कोई बुराई वाली बात नहीं है, काम चल जाएगा अपना। बस आपको याद क्या रखना है, एक तो ये मॉडिफिकेशन है, ये याद रखना है कि ये मॉडिफिकेशन Mangroves के कैरेक्टर है। और सेकंड थिंग क्या याद रखना है, ये स्पीसीज राइजोफोरा, एविसीनिया और ब्रुगुएरा, ये Mangroves हैं। बस इतना याद रखना कि ये Mangroves हैं। Mangroves है तो मतलब किस टाइप की कंडीशन में ग्रो करते हैं, इससे क्वेश्चन अपने आ जाएंगे, इतने से हैंडल हो जाते हैं। न्यूमेटोफोर वाला या एयर ब्रीथिंग को पार्ट को अपन देख चुके हैं। अब इसके बाद जो अपना थर्ड आएगा कि क्योंकि वहाँ की जो सॉइल है उसमें न्यूट्रिएंट तो जनरली कम होते हैं, खासकर पानी इतना ज़्यादा होता है तो जो न्यूट्रिएंट होंगे भी सॉइल में तो वो भी नीचे की तरफ लीच हो जाते हैं, ऊपर से साल्ट ही साल्ट और एनारोबिक कंडीशन, तो न्यूट्रिएंट का तो बहुत बड़ा पचड़ा है इनके साथ। एनवायरनमेंट की बात की जाए तो देखो वहाँ के एनवायरनमेंट में जो साल्ट है मतलब समुद्र है, समुद्र में जब गर्मी होती है तो एवेपोरेशन होता है, एवेपोरेशन के साथ साथ जो साल्ट है वो हवा में आ जाते हैं, और जब समुद्र की तरफ से हवा इन पेड़ों की तरफ चलती है तो वो पूरे के पूरे जो साल्ट है वो इनकी पत्तियों पे आके जमा हो जाते हैं। इसे बोलते हैं क्या, साल्ट स्प्रे। ये टर्म याद रखना है, साल्ट स्प्रे। अब अगर आप खुद ही बोलो कि अगर आपने कभी देखा होगा गांव वाले बोलते हैं कि पेड़ जो है उनके ऊपर नमक मत छिड़को क्योंकि उनका ऑस्मो रेगुलेशन बर्बाद हो जाता है और पेड़ सूख जाते हैं। अब अगर ऐसा साल्ट स्प्रे हुआ तो Mangroves तो जिंदा ना बचे, तो फिर Mangroves क्या करें, तो उनने एक सीधा सीधा अडेप्टेशन किया। उनकी जो पत्ती है उस पत्ती के ऊपर उन्होंने एक टाइप से एक क्यूटिकल की लेयर बना ली। ये क्यूटिकल मतलब क्यूटिकल, क्यूटिकल मतलब ऐसा समझ लो जैसे कि पन्नी की एक लेयर कर दी, जो भी नमक है वो उस पन्नी के ऊपर है।
तो एक तो थिक क्यूटिकल की लेयर कर ली, दूसरा पत्ती का काम है स्टोमेटा, जिससे वो पानी इवेपोरेट करेगा। तो स्टोमेटा है वो सरफेस पे ना होकर के यहाँ पर थोड़ा गड्ढा बना लिया और ये स्टोमेटा इस गड्ढे में है और यहाँ पर थोड़े हेयर्स से होंगे, तो जो साल्ट है वो यहाँ हेयर्स में फंस जाएंगे, यहाँ स्टोमेटा पे नहीं पहुँच पाएंगे। इस टाइप से सनकन स्टोमेटा उन्हें बचा लेते हैं। अब आपको एक बात और याद होगी कि मैंने जब भी ये संकन स्टोमेटा की बात की थी तो ये बात की थी आपको desert वेजिटेशन में, संकन स्टोमेटा desert वेजिटेशन के कैरेक्टर है। तो Mangroves में भी किस टाइप के कैरेक्टर हैं, जीरोफाइटिक। क्यों जीरोफाइटिक? भले ही पानी है लेकिन पानी खरा है, ह्यूमिड इन्वायरमेंट हो गया, न्यूट्रिएंट हो गया, वाटर लॉगिंग हो गया, साल्ट है। तो अब मुद्दा अपना आता है रिप्रोडक्शन का। अब रिप्रोडक्शन के लिए क्या करें, देखो कोई भी प्लांट है वो सीड बनाता है और सीड बना के वो नीचे ज़मीन पे गिरा देता है। अब यहाँ तो चारों तरफ पानी पानी है। अब अगर इनने सीड नीचे गिरा दिए तो सीड जैसी जर्मिनेट होगा, इतना हाई साल्ट है, सीड सर्वाइव नहीं कर पाएगा, मर जाएगा। तो इन्होंने क्या किया, इसे बोलते हैं विविपेरी। विविपेरी मतलब बच्चा देना। देखो एक होता है ओवीपेरी, मतलब जो अंडे देने वाले जो जानवर हैं, अंडे देने, ओवीपेरी। विविपेरी मतलब बच्चे देने वाले, जैसे ह्यूमन बीइंग है वो विविपेरी, हम बच्चे पैदा करते हैं, अंडे नहीं देते हैं। तो यहाँ पर भी ये जो Mangroves है वो सीड प्रोड्यूस नहीं करता है, इसे बोलते हैं विविपेरी। ये करेगा क्या, जैसे कि सभी प्लांट होते हैं वैसे ही इसने यहाँ पर सीड बनाया, लेकिन सीड नीचे टपकता नहीं है, सीड अपने मदर प्लांट से टंगा टंगा ही जर्मिनेट कर जाता है। और ये देखो पूरा का पूरा जर्मिनेट कर दिया, ये बड़ा सा यहाँ पर ग्रो करके पूरा बन गया। तो इसको क्या बोलते हैं, इसका एक टर्म है प्रोपेग्यूल, प्रोपेग्यूल। तो ये पूछा गया कि ये जो जर्मिनेट हो जाता है इसको क्या बोलते हैं, इसे बोलते हैं प्रोपेग्यूल। तो ये लगभग जो 10-12 सेंटीमीटर की स्ट्रक्चर बन जाती है, इसमें नीचे जड़ें वगैरह सब कुछ निकल आती है। मतलब ये एक टाइप से एडल्ट उनने बना करके ऊपर से छोड़ दिया। तो अब जब ये नीचे टपकेगा तो जो लूज सॉइल है उसमें आराम से टिक जाएगा। मतलब अब ये जो जर्मिनेशन के टाइम की जो इसे जो इशू थे वो नहीं हुए। दूसरा मुद्दा आता है कि इनमें जो पॉलिनेशन है वो किससे होता है। तो देखो ये कहाँ है, समुद्र के किनारे। समुद्र के किनारे हवा तो काफ़ी चलती है, चलती है तो एक तो है एयर और दूसरा है बी, हनी बी। तो पॉलिनेशन की बात की जाए तो वो किससे होती है, हवा से और बी से। तो हवा से हुए तो क्या बोला हमने, एनीमोफिली, चोरी नहीं बोला, एनीमोफिली। और अगर ये सीड जो है अब इस टाइप से जो इसने ये प्रोड्यूस कर दिया, ये भी कई बार पानी में बह करके एक जगह से दूसरी जगह पहुंच जाता है। तो इस टाइप से जो सीड का डिस्ट्रीब्यूशन होता है Mangroves में, उसे क्या बोलेंगे हम, उसे बोलेंगे, हवा से तो नहीं होगा, ये पानी से होता है, तो इसे बोलेंगे हम हाइड्रोचोरी।
तो ये एनिमो एनिमोफिली और हाइड्रोचोरी को याद रखना है, क्योंकि दिमाग में ये आता है कि पॉलिनेशन किससे बोला, समुद्र पानी से होगा, तो हम वहाँ पर हाइड्रोफिली लिख देते हैं, पानी नहीं है इनका जो है वो पॉलिनेशन तो हवा से होगा और बी वगैरह कर देती है वहाँ पर। अब इसमें लास्ट जो पार्ट था वो अपना जो मैंने आपको पहले बताया था कि यहाँ की जो फ्लोरा है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि क्वेश्चन उससे अपने निकलते हैं। जैसे एक है हेरिट्रियरा, सोनेरेसिया, राइजोफोरा, ब्रुगुआरा और एविसीनिया। अब इनमें जितने याद हो जाएं वो कर लो। इसमें पहला तो आपको याद होना चाहिए राइजोफोरा, दूसरा होना चाहिए सोनेरेसिया और तीसरा है एविसीनिया। ये तो तीन कम से कम याद होना ही होना चाहिए। इसके बाद हेरिट्रियरा और बुरगारा को दो चार बार पढ़ोगे याद हो जाए तो ठीक है, अगर भूल भी गए तो इतना समस्या नहीं, ये तो तीन को अगर भूल गए तो समस्या है। अब आपकी इससे रिलेटेड और क्या चीज़ें बचती हैं कि जैसे Mangroves का क्लासिफिकेशन है, Mangroves का क्या इंपॉर्टेंस है, उनके क्या थ्रेट है, इन्हें नोट्स में दिए हैं, पढ़ लेना। इतना कुछ खाली पीली के डिस्कशन से कोई फ़ायदा नहीं है उनका। अपना मेन मुद्दा होता है कि आजकल जो Mangroves को हम plantation वर्क कर रहे हैं, उनके जो समुद्र के किनारे कर रहे हैं, तो plantation वर्क में हम वहाँ पर एक मेथड यूज करते हैं जिसे बोलते हैं फिश बोन टेक्निक। तो बस आपको इतना याद होना चाहिए कि फिश बोन टेक्निक किसके लिए यूज करते हैं, तो वो है Mangroves के लिए। इतना समझ में आ गया, अपना काम हो गया। तो अपन इसका क्वेश्चन देख लेते हैं। पहला है the process in which seed germinate while they still attach to mother plant. वो प्रोसेस जिसमें सीड अभी भी अपने माँ के, मतलब मदर प्लांट माँ के पेड़ से जुड़ा हुआ है, उसे क्या बोलते हैं, और वो जर्मिनेट हो गया वहाँ, तो उसे बोलते हैं विविपैरी। और ये विविपैरी कॉमन कैरेक्टर है, बहुत सारे प्लांट में, बहुत सारे डेजर्टिक भी प्लांट में भी होता है, उन्हें बहुत सारे विविपैरी के भी बहुत सारे टाइप है। बस आपको एक सिंपल में Mangroves याद रखना है, तो Mangroves में विविपैरी होती है। दूसरा क्वेश्चन पूछा है, ये Mangroves फॉरेस्ट आर लोकेटेड कहाँ है भाई, कोस्टल एरिया में होंगे। अब सेंट्रल इंडिया, हिमालय, यूपी सीधा है, सुंदरबन है। अब आप क्वेश्चन देखो, सभी के सभी क्वेश्चन एमपीपीएससी ACF 2011 के ने छह सात क्वेश्चन एक साथ पूछ लिए थे। दूसरा क्वेश्चन है diffusion of water through a different, a differently permeable membrane is called. अब इसका यहाँ पर सेंस क्या है, मैंने आपको बोला था कि Mangrove जो है वो साल्ट को एब्जॉर्ब होने से रोक देते हैं। पहले हम इस प्रोसेस को समझते हैं, ऑस्मोसिस क्या है, फिर इसके बाद अपने मेन मुद्दे पे आते हैं। जैसे कि एक पानी का एक लेयर है, दोनों साइड अपने बराबर है, लेकिन एक साइड थोड़ी चीनी आपने ज़्यादा कर दी, क्या कर दी, चीनी। तो यहाँ सॉल्वेंट क्या है, कई बार सॉल्वेंट और दूसरा होता है सॉल्यूट।
देखो बड़ा है सॉल्वेंट, ये है सात का, ये क्या है पानी, अपना वाटर, और सॉल्यूट क्या है इसके अंदर घुली हुई शुगर। जो छोटा है वो कम है, शुगर कम है तो सॉल्यूट है। अब अगर इनके बीच में एक सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन लगा दें और अगर किसी दूसरे एरिया में शक्कर ज़्यादा डाल दें तो क्या होगा, यहाँ से जो सॉल्वेंट है मतलब पानी जो है वो इधर से इधर मूव कर जाता है। किससे जाता है? इस सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन से। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो कंसंट्रेशन शुगर की वो ज़्यादा थी, तो मतलब उधर से पानी इधर वो खींच लेती है। इस प्रोसेस को बोलते हैं ऑस्मोसिस। और यहाँ पर जो क्वेश्चन पूछा है वो यही पूछ रहा था कि पानी इधर से इधर डिफ्यूज हो जाता है सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन से, इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं? इसे बोलते हैं ऑस्मोसिस। लेकिन इस इस मुद्दे को, ऑस्मोसिस को हम पढ़ेंगे जनरल बॉटनी में, वो अलग मुद्दा है। लेकिन यहाँ हम क्यों पढ़ रहे हैं? क्योंकि अगर हम दूसरी साइड प्रेशर लगा दें तो पानी वापस चला जाता है, क्योंकि प्रेशर की वजह से। तो इसे हम बोलते हैं रिवर्स ऑस्मोसिस, ऑस्मोसिस के उल्टा। जो आपने देखा होगा आरओ वगैरह जो मिल रहे हैं उन पर लिखा होता है आरओ, वो उसका मतलब क्या है? रिवर्स ऑस्मोसिस। मतलब क्या है कि जो पानी जाना तो इधर से एक साइड से इधर चाहिए था, लेकिन ये इधर इतना प्रेशर लगा देते हैं कि जो पानी है वो दूसरी साइड चला जाता है, यानी कि जैसे कंसंट्रेशन ग्रेडियंट के अगेंस्ट जाता है वाटर। अब मैं क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि जो अपने Mangroves हैं वो भी ये रिवर्स ऑस्मोसिस ही करते हैं। वो साल्ट की वजह से उनका पानी तो एक्चुअल में उनकी रूट से बाहर चला जाना चाहिए, लेकिन वो बाहर से पानी खींच रहे हैं। क्यों? क्योंकि वो प्रेशर अंदर प्रेशर क्रिएट करके खींच रहे हैं पानी को, इसलिए वो एक टाइप से रिवर्स ऑस्मोसिस मैकेनिज्म कर रहा है। ये क्वेश्चन केवल यही समझाने के लिए डाला गया, इसका इस टॉपिक से ज़्यादा कोई लिंकेज नहीं है। दूसरा है spike like projection of roots of swamp tree. Swamp मतलब लिटोरल एंड स्वैम्प टाइप के फॉरेस्ट है। स्वैम्प मतलब वो जो दलदली टाइप के पेड़ में उग रहा है, तो इन्होंने बोला स्पाइक टाइप के। स्पाइक का मतलब जहाँ थोड़े वो ऊपर के निकल चुके हैं, स्पाइक निकले हुए हैं इस टाइप के, तो वो ने क्या बोलते थे अपन, न्यूमेटोफोर। तो ये जो बोल रहा है वो यही है कि इस टाइप के जो स्पाइक टाइप की जो वेजिटेशन हो रखी है उनको हम क्या बोलेंगे, तो आंसर आ गया अपना न्यूमेटोफोर। और क्वेश्चन देख लेते हैं इसमें। हेलोफाइट आर फाउंड. हेलो मतलब साल्ट, हेलोफाइट मतलब वो प्लांट जो साल्ट में उगते हैं, वो कहाँ पर मिलेंगे? आप बोल सकते हो कि desert में भी तो हो सकते हैं, बिल्कुल हो सकते हैं, लेकिन जब आपके पास कोस्टल रीजन, जब आपके पास बहुत ही बेटर चॉइस दे रखी है तो आप फिर desert के बारे में नहीं सोचोगे। Mangroves forest ट्री स्पीसीज कौन सी है जो Mangroves फॉरेस्ट की ट्री स्पीसीज है? इसलिए मैंने बोला था कि वो जो तीन है उन्हें कम से कम याद रख लेना, दो और हैं तो अपना राइजोफोरा है, एविसीनिया है, ब्रुवायरा है, इन्हें याद रख लो, तीन चार को काम अपना हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है viviparous seed germination are found. Viviparous मतलब बच्चे देने वाले, तो अपने विविपेरस में कौन आता था अपना Mangroves.
तो वो भी काम आ जाएगा। इसके लिए क्या है अपना ये वीवी पैरस में जो रिमेनिंग है, जो अभी लिस्ट देखी थी अपन ने, राइजोफोरा, एविसीनिया, सोनेरेसिया, हेरिटेरा, बुरगारा, तो इनमें से याद रख लोगे तो यहाँ पर इन्हें या तो वीवी पैरस में ये सीधा Mangroves लिख के दे देते हैं या फिर इन्होंने सीधा राइजोफोरा नाम लिख दिया। तो इस टाइप के कुछ भी घुमाए लेकिन क्वेश्चन वही रहते हैं। अब यहाँ पर अपना जो तीन चार क्वेश्चन और लास्ट बचे हैं Mangroves से, तो ये अपना Mangroves वाला पार्ट खत्म हो गया। पहला क्वेश्चन है Mangroves forest cover of India, मतलब इंडिया में Mangroves फॉरेस्ट की कवर कितनी है। तो अब क्वेश्चन है 2011 का, उस टाइम पे थोड़ा कम था क्योंकि मैंने बोला जैसे गुजरात की में plantation हुई है, लेकिन आप एक बार तो लगा सकते हो कि जब आज 5000 है तो उस टाइम पे ये 4400 ये बात डाटा उसके पास फिट बैठता और ये एक्चुअल में यही था, उस टाइम पे plantation कम हुआ था। दूसरा mangrove, mangrove species mostly disperse seed through, mangrove जो है वो सीड किससे हो गए, सीड को किससे डिस्पर्स करेंगे? तो मैंने आपसे बोला था कि पॉलिनेशन तो हवा और बीज से होगा, बी मतलब जो अपनी हनी बीज है उससे, लेकिन जब वो सीड की बात आएगी तो समुद्र के किनारे हैं, बड़े सीड होते हैं, हवा में ना जा पाए वो, तो वो पानी से ही जाएंगे। तो इसका आंसर जो आएगा अपना वाटर है, वो काफ़ी बड़ा होता है, 20-25 सेंटीमीटर का लंबा प्रोपोग्यूल है, वो हवा में कैसे उड़ जाएगा। यहाँ पर नेक्स्ट बोला जाए तो Rhizophora species are characteristic of which kind of forest. इसने पूछा कि राइजोफोरा जो स्पीसीज है वो किस टाइप के फॉरेस्ट बनाता है, तो सीधी सी बात है Mangroves फॉरेस्ट बनाता है।
Mangroves live on the edge of the sea. They provide a range of habitats that go from hard land to fresh water, to brackish water, to salt water. Mangroves are specially adapted to living where other plants cannot live. They are one of the few groups of flowering plants that is able to live in salt water. There are several different strategies that mangroves use for getting rid of salt. They can put it out through the leaves, and the leaves are salty. They, hmm, very salty. They can get rid of it through the bark, and, uh, they also stick roots up into the air, and they suck oxygen out of the air and out of the water and get rid of excess salt, and then it's floated away on the outgoing tide.
तो यहाँ पर अपना जो Mangroves वाला पार्ट है वो हो गया खत्म। अब नेक्स्ट पार्ट जो अपना आता है वो है cold desert का।
Cold desert में अपन को दो तीन चीज़ें याद रखनी है। बेसिकली पहला तो ये याद रखना है कि इंडिया में cold desert है कहाँ। तो एक तो अपना रीजन आ जाता है ये पूरा का पूरा लद्दाख वाला रीजन, फिर आता है यहाँ लाहौल और स्पीति वैली जो है हिमाचल का पार्ट। तो यहाँ पर जो नेशनल पार्क है cold desert वाला वो भी हिमाचल में पड़ जाता है, तो वो भी इसी रीजन का है। तो फर्स्ट थिंग आपको याद रखना है कि ये कोल्ड किस रीजन में है, लद्दाख और हिमाचल में। दूसरा कभी आपसे पूछ सकता है कि हिमालय के किस जोन में, तो अपना क्या है हिमालय का ट्रांजिशनल जोन है। ट्रांजिशनल जोन मतलब ये है ग्रेटर हिमालय, मिडिल हिमालय और शिवालिक। और ये इधर का जो हिमालय का पहले वाला पुराना वाला पार्ट है इसे बोलते हैं ट्रांजिशनल जोन। तो ये जो है वो ट्रांजिशनल जोन में है। अगर आपको इतना समझ में कुछ वाला पार्ट जैसे यहाँ है गढ़वाल हिमालय, मतलब ये उत्तराखंड में भी थोड़ा बहुत पार्ट यहाँ पर पीछे पड़ जाता है। बस इतना पढ़ लिया, आपका आधा काम हो गया। दूसरा अगर cold desert की बात कर दी जाए तो वहाँ पर बात आ जाती है कि वहाँ की लोकेशन मतलब वहाँ की वेजिटेशन कैसी है, वो वेजिटेशन से जो रिलेटेड इश्यूज हैं उन पे कभी क्वेश्चन आता है। तो बात की जाए तो रेनफॉल की, तो रेनफॉल वैसे भी कम होती है और जो भी जो होती है रेनफॉल वो सर्दियों के टाइम पे ही होती है। विंड हवा तेज चलती है, इनकी इशू है। इंसुलेशन तो सोलर रेडिएशन दर है। सॉइल की बात की जाए तो वहाँ ऑर्गेनिक मैटर ज़्यादा कुछ है नहीं, सॉइल लूज है, धूल धूल टाइप की उड़ रही है और लैंडस्लाइड होती रहती है। तो यही वजह है कि वहाँ पर अगर कभी लद्दाख की वजह वो देखोगे आप तो हमेशा पहाड़ियाँ खाली सी दिखेंगी, धूल सी उड़ती हुई, और जो वेजिटेशन मिलेगी वो दो पहाड़ियों के बीच में जो नदी बह रही होगी उसके आसपास की जो प्लेन मिल गया उसी में जनरली जो वेजिटेशन होगी वो वहीं उग रही होगी। अब अगर इससे अपना जो क्वेश्चन आता है वो आता है क्योंकि ये लद्दाख वाला रीजन है। देखो अक्सर न्यूज़ में आपने सुना होगा कि लद्दाख में, जम्मू कश्मीर में फ्लडिंग आ रही है। अब अगर हिमालय में फ्लडिंग आ गई तो यूपी बिहार जैसे लोगों को दिक्कत आ जाती है क्योंकि वहाँ की फ्लडिंग यहाँ पर इम्पैक्ट देती है। तो हमारा पहला इशू है ये फ्लडिंग जो आ रही है उसे कंट्रोल किया जाए। और कैसे करोगे, वहाँ पर अगर एफोरेस्टेशन कर दें, अगर वेजिटेशन ज़्यादा होगी तो पानी को रोकेगी। तो वहाँ पर हम कर रहे हैं plantation. Plantation किसका करेंगे लद्दाख ये cold desert में, उनमें एक तो आता अपना सेलिक्स, दूसरा आता अपना पॉपुलर। तो ये तो दो कॉमन चीज़ें हैं। सेलिक्स का क्या है, सेलिक्स एल्बा, ये उसका साइंटिफिक नेम है, और पॉपुलर का है पॉपुलस डेल्टॉइड। इनकी फैमिली देखो, दोनों एक साथ मैं इसलिए बताता हूँ क्योंकि इसकी फैमिली है सेलिकेसी और इसकी भी है सेलिकेसी। ये दोनों कॉनिफर्स नहीं है, इनकी फैमिली कॉनिफरेसी नहीं है, इनकी फैमिली सेलिकेसी है। ये एंजियोस्पर्म है, ये जिम्नोस्पर्म नहीं है, ये कॉनिफर्स दोनों नहीं है सेलिक्स पॉपुलर, ये याद रखो। अब इसके बाद एक प्लांट और है जिस पे आजकल बहुत बवाल चल रखा है। ये लगभग टू थाउज़ेंड टू, उस टाइम पे भी सिविल के प्रीलिम में क्वेश्चन आया था। इस पर काफ़ी काम 95 96 ही काफ़ी काम हो रहा है। वो है सी बकथॉर्न। जो सी बकथॉर्न प्लांट्स है वो बेसिकली यूरोप का प्लांट है, जो चाइना कहीं घूम घाम के आ गया और चाइना से जो ट्रेवलर्स थे पुराने वाले वो चाइना से इधर आते होंगे और उसके सीड छोड़ गए लद्दाख में। तो इस टाइप से सी बकथॉर्न उगने लगा लद्दाख वाले रीजन में। इसका साइंटिफिक नेम याद रखो, ये है हिप्पोफेई रहमने दी। मैंने तो ऐसा कर दिया कि हिप्पोपोटेमस का भी रहम नहीं करता है, वही सी बकथॉर्न है ये। सी मतलब पानी और हिप्पोपोटेमस वैसे भी दरियाई घोड़ा पानी में रहता है, तो इस टाइप से मैंने थोड़ा तिकड़म बना के याद रख लिया था। ये इसलिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, इसकी फैमिली भी याद रखना है, या फैमिली मेंशन नहीं है, फैमिली याद रख लेना इसकी, क्योंकि आज के टाइम पर गवर्नमेंट जो है लद्दाख को अगर आपको प्रमोट करना है तो एक तो ये एफोरेस्टेशन में बहुत काम देती है, दूसरा क्या है आप ऐसे प्लांट लगाओ जिसका लोकल के लिए कोई इंपॉर्टेंस है। इसके जो फ्रूट है उसमें काफ़ी विटामिन वगैरह, तो गवर्नमेंट आजकल खोज खोज करके निकाल रही है कि कौन कौन सी विटामिन है, कैसी कैसी यूज किया जा सकता है, जिससे इस plantation को इसको प्रमोट किया जाए और लोकल जो मार्केट है वो डेवलप हो, लोकल इकोनॉमी डेवलप हो। तो इस टाइप से लद्दाख की इकोनॉमी को रिवाइव करने का ट्राई किया जा रहा है इससे सी बकथॉर्न से, तो काफ़ी ज़्यादा ये आता जाता है। इसके साथ एक प्लांट और है, वो है पाइनस जिरार्डियाना। इसको याद रखना है क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है और कई बार क्वेश्चन आ चुके हैं। इंडिया में पाइनस की बेसिकली चार स्पीसीज हैं, फोर स्पीसीज हैं इसकी। पहला है पाइनस केसिया। इसको पाइनस केसिया मतलब केसी, केसिया, केसिया मतलब गारो खासी जयंतिया, तो हम जो खासी बोलते हैं वो इंग्लिश में थोड़ा केसिया खासी वो उस टाइप का टर्म होता है। तो ये अपना अगर इंडिया का मैप बनाया जाए, सपोज ये बना लिया भाई, ये रहा यहाँ पर अपना कौन, मेघालय, गारो खासी जयंतिया का। तो ये खासी है किसमें, ट्रॉपिकल रीजन में। तो यहाँ पर उगता है पाइनस केसिया। कई बार क्वेश्चन आ चुका है कि ट्रॉपिकल पाइन कौन सा है, तो ये ट्रॉपिकल पाइन, तो ट्रॉपिकल पाइन का अगर बात की जाए तो वो है अपना पाइनस केसिया। याद रख लेना, इसे रट्टा मार लेना कि ट्रॉपिकल पाइन कौन सा है। दूसरा अब अपना आता है हिमालय। हिमालय में आपने देखा होगा आउटर हिमालय में अपना कौन सा उगता है, पाइनस रॉक्सबर्गी, रॉक्सबर्गी, ठीक है। तो पाइनस रॉक्सबर्गी है, इसे बोलते हैं सब ट्रॉपिकल पाइन, क्योंकि ये जिस रीजन में उग रहा है वो है सब ट्रॉपिकल रीजन। तीसरा है पाइनस वैली चाइना, जो अंदर इनर हिमालय में उगेगा वो है Pinus valley China, valley China middle Himalaya और ग्रेटर हिमालय के आसपास बीच में उग रहा है। और जो चौथा पाइन है वो है पाइनस जिरार्डियाना, इसको बोलते हैं चिलगोजा। इसका जो फ्रूट होता है उसे बोलते हैं चिलगोजा, और ये उगता है ट्रांस हिमालय में, इधर के हिमालय के रीजन में, जो उसमें है चाइना में है और वहाँ जा, उसमें जापान तक चला जाता है। तो ये आईसीआर में कई बार क्वेश्चन आ चुका है कि पाइनस जिरार्डियाना कहाँ उगता है, तो ये greater Himalaya means trans Himalaya ऑप्शन जो मिलेंगे वो मिलेंगे चाइना बॉर्डर वाले जो, तो वो वाले जो ऑप्शन होंगे वो सही होंगे इसके लिए। इसके लिए पाइनस जिरार्डियाना का। इसके साथ कभी-कभी ये जो बिटुला यूटिलिस है, बिर्च वगैरह है, रोडोडेंड्रॉन है, क्योंकि हिमालय की वेजिटेशन है तो जहाँ जहाँ वहाँ मिल जाता है इस टाइप की है, लेकिन आपको ये चार तो कम से कम याद रखनी ही रखनी है। अगर आपको स्पीसीज याद हो गई तो यहाँ पर एक मुद्दा कभी-कभी चलता रहता है सेलिक्स का, क्योंकि वो क्रिकेट बैट इंडस्ट्री पूरी इस पर चल रही है जम्मू कश्मीर में, तो कि सेलिक्स की कैसे plantation करते हैं, क्या चलते हैं। यूजली कटिंग होती है, कटिंग का साइज क्या 20 से 22 सेंटीमीटर की होती है, जिसका 1 से 2 सेंटीमीटर का हम उसका वो डायमीटर होता है, उसको हम कटिंग लगा देते हैं खेत में। या तो छोटी कटिंग लेंगे या फिर 2-3 मीटर की भी कटिंग ले लेते हैं, तो दोनों टाइप की चलते हैं। बेसिकली हम ये 2-3 मीटर वाली काफ़ी पॉपुलर है, ये कटिंग थोड़ी कम लेते हैं, तो 2-3 मीटर की है उसको ले लेते हैं। या यहाँ पर आप इसे ऐसे समझ सकते हो कि यहाँ पर क्या है कि जो छोटी कटिंग ली लेके आए कहीं से, उसे अपने खेत में लगा दी और उसे बड़ी-बड़ी कटिंग खड़ी कर ली। जब बड़ी कटिंग कर ली तब हम उसे एक्चुअल फार्म में लगा देते हैं। फिर जब ये पेड़ बनने लगते हैं तो फिर हम उसमें कर देते हैं पोलार्डिंग। तो यहाँ पर जो फार्म है, मैंने एग्जाम्पल अपने पोलार्डिंग में से पढ़ा होगा, पोलार्डिंग, और पोलार्डिंग से हम जो बनाते हैं वो फिर क्रिकेट बैट में काफ़ी यूज करते हैं इसे। तो यहाँ पर cold desert अपना भी खत्म हो गया। उसमें जो आपसे नाम पूछा जाएगा या फैमिली पूछा जाएगा तो जो सी बकथॉर्न है उसको आपको साइंटिफिक नेम जो हिप्पोफोई रहमनादेई वो वाला जो है वो याद रखो और उसकी फैमिली याद रखो। अगर आपने उसे याद रखा तो अपना काम हो जाता है उससे बेसिकली cold desert में। अब अगर आपको Mangroves और cold desert वाले पार्ट में कोई कंफ्यूजन रह गया है, कोई इशू है जो अभी तक नहीं हुआ है, ऐसा कुछ कंटेंट मिलता है जो डिस्कस के लिए बचा है, तो आप यहाँ पर पूछ सकते हैं, रिमेनिंग आपके पास है।
हिमालय का यह इलाका आम हिमालय जैसा नहीं है। यहाँ के पहाड़ों पर ना हरियाली है और ना ही आसमान भेदते ऊँचे पर्वत शिखर। खून जमा देने वाली सर्दियाँ हों या ऊंचाई पर होने के कारण हवा में ऑक्सीजन की कमी, जीवन के लिए हर तरफ बेहद कठोर परिस्थितियाँ मौजूद हैं। इसके बावजूद नीले साफ पानी की झीलों और खुले आसमान के नीचे अद्भुत प्राकृतिक सुंदरता और विशिष्ट सांस्कृतिक पहचान वाला भारत का गौरव यह है लद्दाख।